गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। देखिएगा स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम 16 महाजनपदों के परिचय के बारे में पढ़ेंगे। 16 महाजनपद क्या थे, 16 महाजनपदों के नाम और इनके बारे में अन्य जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, महाजनपदों के बारे में पढ़ने से पहले आप हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब करें ताकि आपको इतिहास से संबंधित और भी नई जानकारी प्राप्त हो सके। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, हमने वैदिक काल क्या था, सिंधु घाटी सभ्यता, इतिहास क्या था, वैदिक काल क्या था, इन सब के बारे में हमने पहले पढ़ा है। आप पहले वाले वीडियोस को देखिएगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन वहाँ पर मिलेगी। तो देखिएगा, पढ़ते हैं महाजनपद। तो महाजनपद काल प्राचीन भारत में राज्य या प्रशासनिक इकाइयों को कहते थे। उत्तर वैदिक काल में कुछ जनपदों का उल्लेख मिलता है। बौद्ध ग्रंथों में भी इनका उल्लेख कई बार हुआ है। और महाजनपद काल है, इनको अन्य भी कई नामों से जाना गया है, जैसे सूत्रकाल, बुद्ध युग, द्वितीय नगरीकरण आदि नामों से भी महाजनपद काल को जाना गया है। महाजनपद हैं वो सोलह थे। यहाँ पर हम सोलह महाजनपदों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, पहला जो महाजनपद है वो है काशी। काशी की राजधानी वाराणसी थी, इसे बनारस भी कहा गया है। वाराणसी के शासक अश्वसेन, वाराणसी के शासक कौन थे? अश्वसेन। और अश्वसेन कौन से अश्वसेन? जो तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ के पिता थे। यह क्षेत्र सूती वस्त्र व घोड़ों के व्यापार के लिए प्रसिद्ध था। कोसल महाजनपद ने इसे जीत लिया था, ठीक है ना। राम कथा से संबंधित प्राचीनतम ग्रंथ दशरथ जातक के अनुसार दशरथ राम का संबंध भी काशी से था। अगला महाजनपद आता है कोसल। कोसल की दो राजधानियां थी। कई बार देखिएगा महाजनपदों की राजधानियों के बारे में पूछ लेते हैं, तो यहाँ पे आप ढंग से देखिएगा। कोसल महाजनपद है, इसकी दो राजधानियां थी, श्रावस्ती और कुशावती, ठीक है। यहाँ के प्रसिद्ध शासक प्रसेनजित थे और ये बुद्ध के समकालीन थे। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछते हैं कि भाई कौन सा शासक है वो बुद्ध के समकालीन था, वह है प्रसेनजित। प्रसेनजित ने अपनी बहन कौशल देवी का विवाह बिंबिसार से कराया तथा काशी दहेज में दिया। काशी की आय एक लाख स्वर्ण मुद्रा भी दान में दी थी। काशी और एक लाख स्वर्ण मुद्रा दान में दी थी। यहाँ से क्या होता है, मुद्रा प्रणाली प्रारंभ हुई तथा भूराजस्व का आकलन मुद्रा में होने लगा। प्रसेनजित की पुत्री वजीरा का विवाह है।
अजातशत्रु से हुआ, ठीक है ना। तो बहन का विवाह है बिंबिसार से, पुत्री का विवाह है अजातशत्रु से। कोसल महाजनपद के एक अन्य प्रसिद्ध शासक विद्युदान भी हुए हैं। अंग जो पूर्वी बिहार में, अंग की राजधानी चंपा थी। पुराणों में चंपा को मालिनी नाम से भी जाना गया है, ठीक है ना। चंपा के वास्तुकार महागोविंद थे। अंग के शासक ब्रह्मदत्त थे, जिसे पराजित कर बिंबिसार ने अंग जीता था, ठीक है। वत्स महाजनपद, वत्स की राजधानी कौशाम्बी थी। कुरुवंश के शासक निचकसु ने कौशाम्बी को राजधानी बनाया। तो वत्स की राजधानी कहाँ थी? कौशाम्बी। और कुरुवंश के शासक थे निचकसु, उन्होंने कौशाम्बी को वत्स की राजधानी बनाया। आगे चलकर यहाँ पौर वंश का शासन स्थापित हुआ। पौर वंश शासन का स्थापन कहाँ पे, कहाँ पर हुआ? वत्स नामक महाजनपद में। मल्ल, मल्ल नामक महाजनपद की दो राजधानियां थी। कौन कौन सी थी? पावा और कुशीनारा। और यह एक गणतंत्र था। कुशीनारा में बुद्ध की मृत्यु हुई थी, ठीक है। पावा और कुशीनारा दो राजधानियां थी कहाँ की? मल्ल महाजनपद की। मल्ल महाजनपद है ये गणतंत्र था। और कुशीनारा है वो क्यों प्रसिद्ध है? एक तो मल्ल की राजधानी के लिए, दूसरा कुशीनारा में महात्मा बुद्ध की मृत्यु हुई थी। अगला महाजनपद है वजी। वजी का शाब्दिक अर्थ होता है पशुचारक समूह है और यह भी एक गणतंत्र था। वजी में आठ समूह थे। वैशाली के लिच्छवी, कुंडग्राम के ज्ञात्रक, मिथिला के विदेह, रामग्राम के कोल्य, उग्र, भोग, मौरव्य और इक्ष्वाकु। अजातशत्रु ने महात्मा बुद्ध के वैशाली में उपस्थित होने के समय आक्रमण किया। अजातशत्रु ने महात्मा बुद्ध के वैशाली में उपस्थित होने के समय आक्रमण किया। लंबे संघर्ष के बाद अजातशत्रु ने मंत्रियों, कौन कौन से मंत्रियों? सुनीद और बर्सकार की सहायता से वजी समूहों में फूट डलवाई एवं वजी समूहों को जीत लिया था। तो वजी समूहों को किसने जीता? अजातशत्रु ने। <coughs> सॉरी। अगला महाजनपद आता है सूरसेन, जो मथुरा में था। पुराणों के अनुसार सूरसेन का शासक यदुवंश का शासक अवंती पुत्र था, जो कि अवंती के शासक चंड प्रद्योत की पुत्री का पुत्र था, ठीक है ना। और ये बुद्ध समकालीन थे, बुद्ध का ये शिष्य भी था। कौन? अवंती पुत्र, ठीक है।
कुरु, जो दिल्ली हरियाणा में पड़ता है कुरु। इंद्रप्रस्थ यहाँ की राजधानी थी, यहाँ का शासक उदयन था। आरंभ में यहाँ राजतंत्र था, जो आगे चलकर गणतंत्र में बदल गया। अर्थशास्त्र तथा पुराणों में इस महाजनपद को राज शब्दोपजीवी है कहा गया है। तो राज शब्दोपजीवी है कौन से महाजनपद को कहा गया है? कुरु को। चेदी, जो बुंदेलखंड में है, यहाँ की राजधानी सोथीवती या फिर सुक्तिमती भी कह सकते हैं। तो चेदी की राजधानी सोथीवती या सुक्तिमती थी। यहाँ का शासक कृष्ण का फूफेरा भाई शिशुपाल था। अगला महाजनपद आता है अस्मक, जो एमपी में। अस्मक गोदावरी नदी के तट पर बसा हुआ था। यहाँ की राजधानी पतीना या फिर पोतना थी। यहाँ का शासक अरुण था। शासक अरुण ने कलिंग पर आक्रमण किया और अस्मक को अवंती ने, अस्मक को अवंती ने जीत लिया था। ठीक है, बौद्ध ग्रंथ चुल चुल कलिंग से इसकी जानकारी हमें प्राप्त होती है। पांचाल, जो यूपी में, पांचाल की दो राजधानियां थी। पहली उत्तरी राजधानी अहिछत्रपुर, दूसरी या फिर दक्षिणी राजधानी कंपिले थी। पांचाल महाजनपद को कोसल ने जीत लिया था। कंबोज, जो पाक में था, पाकिस्तान में, यहाँ की राजधानी राजपुर या हाटक थी। यहाँ के शासक सुदक्षिण तथा चंद्रवर्धन थे। ईरानी शासकों ने कंबोज को जीत लिया था। ईरानी शासक कौन थे, किन्होंने जीता कंबोज को? डेलिस फेस्ट या फिर दारा बहू ने। अगला महाजनपद आता है गांधार, जो पाकिस्तान के रावलपिंडी पेशावर में स्थित है। यहाँ की राजधानी तक्षशिला थी। गांधार के अन्य नगर जो प्रसिद्ध थे वे हैं पुष्कलावती। पुष्कलावती का शासक पुष्का पुष्का सिरीन था, जो बिंबिसार का समकालीन मगध दरबार में दूत मंडल भेजता है। ठीक है ना। बिंबिसार का जो समकालीन था वह कौन था? पुष्का सिरीन, और मगध दरबार में यह अपना दूत मंडल भेजता है। मत्स्य, पूर्वी राजस्थान। यह महाजनपद अलवर भरत अलवर जयपुर भरतपुर के क्षेत्र में फैला हुआ था। इस महाजनपद को अवंती ने जीता था। तो मत्स्य जो महाजनपद है उसको अवंती महाजनपद ने जीता था। अवंती अवंती की दो राजधानियां थी, उज्जैन जो उत्तरी क्षेत्र में थी तथा महिष्मती दक्षिणी क्षेत्र में थी। यहाँ का शासक चंड प्रद्योत बिंबिसार बुद्ध प्रसेनजित का समकालीन था। अब देखिएगा चंड प्रद्योत प्रद्योत है ये बिंबिसार, महात्मा बुद्ध और प्रसेनजित का समकालीन था। चिकित्सा के लिए बिंबिसार ने अपने राजवैद्य जीवक को चंड प्रद्योत के दरबार में भेजा था।
जब अवंती को मगध शासक शिशुपाल ने मगध में मिलाया था, तब अवंती का शासक अवंती वर्धन था। वत्स महाजनपद को भी मगध का अंग बना लिया था। बुद्ध ने धर्म प्रचार के लिए अनेक क्षेत्रों की यात्राएँ की, लेकिन अवंती नहीं जा पाए थे, ठीक है ना। महात्मा बुद्ध उन्होंने कई क्षेत्रों की यात्राएँ की थी, लेकिन वो अवंती नहीं जा पाए थे। अगला आता है मगध, जो बिहार में, देखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट महाजनपद है ये। मगध की राजधानी गिरिव्रज या फिर राजगृह ही थी। यहाँ की दूसरी राजधानी पाटलिपुत्र थी। गिरिव्रज या रा, राजगृह है और दूसरी राजधानी पाटलिपुत्र थी। पाटलिपुत्र को उदयन ने स्थापित किया था। तो पाटलिपुत्र का स्थापन किसने किया? उदयन ने। मगध में कई वंशों ने शासन किया जो इस प्रकार से है। हर्यक वंश, एक आपका नंद वंश भी था, ठीक है। तो देखिएगा, देखते हैं अपन हर्यक वंश। तो हर्यक वंश के शासक बिंबिसार, जो पाँच सौ चौवालीस से चार सौ बानवे ईसा पूर्व में शासक था। पुराणों के अनुसार मगध का प्रथम शासक शिशुनाग था, लेकिन इतिहास में बिंबिसार को ही मगध का प्रथम शासक माना गया है। बिंबिसार ने वैवाहिक संबंधों के माध्यम से राजनीतिक शक्ति के विस्तार की योजना बनाई। बिंबिसार के गांधार के शासक पुष्का पुष्का शरीर अवंती के शासक चंड प्रद्योत से राजनीतिक संबंध थे। बिंबिसार ने मगध साम्राज्यवाद की शुरुआत की। उसने सर्वप्रथम ब्रह्मदत्त को पराजित कर अंग को मगध में मिलाया। बिंबिसार ने श्रेणिक क्षेत्रीय बिंबिसार की उपाधि प्राप्त की। तो देखिएगा बिंबिसार, बिंबिसार ने श्रेणिक क्षेत्रीय बिंबिसार की उपाधियां प्राप्त की थी। बौद्ध धर्म को संरक्षण दिया। बिंबिसार ने बौद्ध धर्म को संरक्षण दिया। बुद्ध को बेलुवन विहार दान में दिया और बेलुवन विहार बुद्ध को दान में दिया था। जैन धर्म भी बिंबिसार को जैन धर्म का संरक्षक मानते हैं। तो जैन धर्म महाअवलंबी हैं वो भी बिंबिसार को जैन धर्म का संरक्षक मानते हैं। 422 ईसा पूर्व में उसके ही पुत्र अजातशत्रु ने बिंबिसार की हत्या की। जैन ग्रंथ अजातशत्रु को पितृहंता का दोषी नहीं मानते हैं, ठीक है ना। तो इसको ये माना गया कि भाई ये बौद्ध धर्म का भी था और जैन धर्म का संरक्षक भी था। अब वैसे तो मानते हैं कि भाई अजातशत्रु है, इन्होंने अजातशत्रु ने बिंबिसार की हत्या की, लेकिन जैन ग्रंथ है वो अजातशत्रु को पितृहंता अर्थात बिंबिसार का हत्यारा नहीं मानते। अगला अगला शासक आता है हर्यक वंश का शासक अजातशत्रु, जो चार सौ बानवे से लेके 460 ईसा पूर्व में। तो बिंबिसार और अजातशत्रु। अजातशत्रु ने साम्राज्य विस्तार की नीति बनाए रखी। इसने वजी संघ को सुनीद वस्कार मंत्रियों की सहायता से जीता।
इसने कोसल शासक प्रसेनजित पर आक्रमण कर उसकी पुत्री वजीरा से विवाह किया एवं काशी को पुनः प्राप्त किया। आगे चलकर अजातशत्रु ने प्रसेनजित को हराकर उसके बाद के सभी शासकों को हराकर संपूर्ण कोसल को जीत लिया। अजातशत्रु ने कुणिक की उपाधि धारण की। वजी संघ के विरुद्ध महाशिला कंटक रथ मुसल जैसे युद्ध शास्त्रों का उपयोग किया था। तो कुणिक की उपाधि कौन धारण करता है? हर्यक वंश का शासक अजातशत्रु। यह शासक धार्मिक रूप से उदार शासक था, ठीक है ना। बौद्ध तथा जैन दोनों ही इसे अपना संरक्षक मानते हैं, लेकिन ज्यादा साक्ष्य बौद्ध धर्म से संबंधित है। भाई बौद्ध धर्मावलंबी जैन धर्मावलंबी दोनों ही मानते हैं इसको अजातशत्रु को, लेकिन ज्यादा ये बौद्ध धर्म से संबंधित था। अजातशत्रु के समय प्रथम बौद्ध संगीति जो राजगृह की सर्पिणी गुफा में हुई थी, तो हमने बौद्ध संगीतियों के बारे में भी पहले पढ़ा है, देखिएगा। भरहुत स्तूप की वेदिका पर अजातशत्रु को बुद्ध की वंदना करते हुए दिखाया है। अजा सॉरी राजगृह में अजातशत्रु ने महात्मा बुद्ध के अवशेषों पर स्तूप बनवाया था। तो ये क्वेश्चन भी कई बार आता है, NET के एग्जाम में भी पूछा गया क्वेश्चन है ये कि कौन से शासक ने राजगृह में महात्मा बुद्ध के अवशेषों पर स्तूप बनवाया था, वह है अजातशत्रु। अगला हर्यक वंश का अगला शासक है वो है उदयन। इसने पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र का दूसरा नाम है कुसुमपुर, की स्थापना कर इसे राजधानी बनाया। उदयन जैन धर्मावलंबी था। नागदशक हर्यक वंश का अंतिम शासक है कौन? नागदशक। जनता द्वारा इसको नागदशक को हटाकर वाराणसी के मगध गवर्नर शिशुपाल को नया शासक बनाया तथा शिशुपाल ने नागवंश की स्थापना की। अब अपन ने क्या पढ़ा? हर्यक वंश पढ़ा, हर्यक वंश के शासकों के बारे में पढ़ा, अजातशत्रु, बिंबिसार, अजातशत्रु, उदयन, नागदशक। अब अपन पढ़ेंगे नागवंश के बारे में। तो नागवंश की स्थापना करी है किसने करी? शिशुपाल ने, ठीक है। तो नागवंश, नागवंश के कई राजाओं ने मगध महाजनपद पर शासन किया था। सबसे पहले आता है शिशुनाग। शिशुनाग ने अवंती को जीता था, वैशाली को दूसरी राजधानी बनाया था। तो अवंती की जो दूसरी राजधानी है वैशाली, वो किसने बनाई थी? शिशुनाग ने। शिशुनाग ने अवंती को जीता और वैशाली को अवंती की राजधानी बनाया। अगला शासक आता है नागवंश का कालाशोक। कालाशोक को पुराणों में काकवर्ण कहा गया। तो काकवर्ण किसे कहा गया है? कालाशोक को। कालाशोक के समय में दूसरी बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था। बौद्ध संगीतियों के बारे में हमने पहले पढ़ा हुआ है, आप देखिएगा वहां पे।
अगला वंश आता है नंद वंश। महाजन महापद्म नंद, जिसको उग्रसेन भी कहा गया है, तो महापद्म नंद ने नंद वंश की स्थापना की थी। महा महापद्म नंद महानंदिन तथा शूद्र महिला से उत्पन्न माना जाता है तथा नंद वंश स्थापित किया इसने। इसने सर्वक्षेत्रांतक की उपाधि धारण की। तो सर्वक्षेत्रांतक की उपाधि किसने प्राप्त की? महापद्म नंद ने। महापद्म नंद दूसरा परशुराम कहलाता है। महापद्म नंद शूद्र वर्ण का था। इसके समय में मगध का साम्राज्य पश्चिम में पंजाब तक फैला हुआ था। इसने कलिंग पर आक्रमण किया तथा जैन तीर्थंकर शीतलनाथ की मूर्ति पाटलिपुत्र ये लाया। कलिंग में नहर का निर्माण करवाया था। खारवेल के हाथी गुंफा अभिलेख से पता चलता है कि जो महापद्म नंद है उसने कलिंग में एक नहर का निर्माण करवाया था। महापद्म नंद के आठ पुत्र थे। इसका आठवां पुत्र घनानंद था। यूनानी इतिहासकारों ने घनानंद को अग्रमीज या फिर जेंद्रमीज कहा है। इसी के समय भारत पर अलेक्जेंडर का आक्रमण होता है और अलेक्जेंडर मकदूनिया का शासक था। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में इस वीडियो में हमने सोलह महाजनपदों के बारे में पढ़ा, उनके शासकों के बारे में पढ़ा और आगे भी आपको ऐसे ही नए नए वीडियोस प्राप्त हो सके इसके लिए आप हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।